पीरियल नत कृष्णा और गौरी की कहानी में यहाँ पर गोपिका सो रही होती है और गोरी फोटो देखकर जीत कहती है कि क्या हो गया तुम कहां चले गए और मैं तुम्हें छोड़ा कर रहूंगी चाहे कुछ हो जाए यहां पर जी सोचता है कि कृष्णा आज भी वैसी है जैसे पहले थी पहले भी वो दूसरों के बारे में सोचती थी आज भी ऐसा ही सोचती है मैं उसे अपनी जिंदगी में लाकर रहूँगा और सिव के साथ सोच आता है कहता है कि वैं बहुत अच्छी है मैं उसका साथ दूँगा यहां स्कूल छोडने जाती है गोपिका को और कहती है कि शैतानी मत करना स्कूल में अच्छे से रहना मैं साम को तुम्हें लेने आऊँगी तब ही उसके कुछ दोस्त और उसके पेरेंट सा जाते है उनके पापा भी आते हैं उन्हें देखकर बड़ी दुखी सी हो जाती है गोपिका और सारे दोस्त उसका मजाक उड़ाते हैं तुम बता दो मैं उन्हें धूंड दूंगी वह मुझे चॉकलेट नहीं दिलाते हो तुम मुझे आटो में छोनने क्यों आती हो तो कृष्णा कहती है कि हमारे पास जो है हम उसी में छोनने आते हैं और फिर तुम अच्छी बच्ची हो तुम बात मत करना क्लास में और मैं साम जहाँ और इसके सामने सच आएगा तो यह क्या सोचेगी घर जाती है तो दादी कहती है खाना खालो वह बोलती है ठीक है खाना लाओ जैसे ही खाना लाने जाती है वह बोलती है अच्छा मौका है फोटो घूनने का अपनी ड्रेसेज उतारती है और कहती है माने एक बॉक्स रखा था वह हमेशा चुपचाप देखती हैं मुझे बॉक्स नहीं दिखाती हैं और फिर मैं जा रही हूँ वही बॉक्स ठूनूँगी शायद उसी मैं फोटो हो चुपचाप माने रग दिया था और हमेशा मना किया है मैं उसमें जरूर धूनूँगी आज और माग को मैंने देखा था कि उस बॉक्स को देखते सامहे बहुत ज़्यादा रोh रही थी तब ही बुलती ही कि इस सलमारी में बॉक्स रखा है ढूνडती हो सलमारी ही बॉक्स तो उसे बॉक्स मिल जाता है और बॉक्स प्रे करती है कि इससे फोटो निकल आए